दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि आपने सही देखा है थंबनेल में, ठीक ना, और सही सुना भी है, पच्चीस हज़ार पदों के लिए परीक्षा तिथि हुई घोषित। इसके लिए ठीक ना, पच्चीस हज़ार पदों के लिए क्या हुआ, परीक्षा तिथि आपकी घोषित हो चुकी है, ठीक ना, जो कि बहुत दिनों बाद आपकी परीक्षा तिथि घोषित होने की तिथि पता चलती है। जैसे कि आप सभी को अभी तक पता ही होगा, जैसे कि आरआरबी रेलवे ग्रुप डी का आपका एग्जाम जो है 2019 का वैकेंसी निकला हुआ है, आज तक एग्जाम नहीं हुआ है। तो छात्रों को बहुत दिनों से बहुत बड़ी चिंता सता रही है कि एग्जाम कब होगा करके, ठीक ना। तो ये पच्चीस हज़ार पदों पे इतनी बड़ी आपकी भर्ती कम नहीं है, ठीक ना, पच्चीस हज़ार पद आपके बहुत हो जाते हैं। तो पच्चीस हज़ार पदों पे भर्ती के लिए आपका एग्जाम तिथि घोषित हो चुका है, ठीक ना, जिसके बारे में पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो एसएससी द्वारा चार अन्य चार परीक्षाओं की तिथि घोषित की गई है, सभी जानकारी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो आप शुरू से अंत तक ध्यान से देखिए। लास्ट में यदि आपको वीडियो देखने के बाद, पहले आप वीडियो ध्यान से देखिएगा, लास्ट में यदि आपको वीडियो देखने के बाद वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, यदि अच्छा लगता है तभी कीजिएगा, ठीक। चलिए वीडियो यहीं से शुरू करते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर भी कीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके। तो ये देखिए, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, ठीक ना, की तरफ से, एसएससी की तरफ से इंपॉर्टेंट नोटिस आपका आया हुआ है, जिसमें यहाँ बताया हुआ है, ध्यान से देखिए, Commission has scheduled up to conduct following examinatory या skill test in the month of November December 2021। नवंबर दिसंबर 2021 में सारे एग्जाम होंगे, जिनके बारे में यहाँ बताया गया है। इसमें बताया गया है, यहाँ देखें तो कि जो पहला एग्जाम है आपका combined higher secondary ten plus two level 2019 में जो वैकेंसी निकला हुआ था बारहवीं बेस से, ठीक ना, उसका स्किल टेस्ट जो होगा, मतलब स्किल टेस्ट आपकी होगी तीन नवंबर 2021 को, ठीक ना, तीन ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को। और sub inspector in Delhi police and central armed police force examination 2020, जो सब इंस्पेक्टर एसआई की भर्ती दिल्ली पुलिस में निकली हुई थी, और सेंट्रल आर्मर आर्मर मतलब सीएपीएफ की जो वैकेंसी आपकी निकली हुई थी, उसका पेपर सेकेंड, मतलब सेकेंड पेपर आपका कंडक्ट किया जाएगा आठ, आठ नवंबर 2021 को, ठीक। आगे बात करें तो यहाँ stenographer grade C M grade D exam जो एसएससी द्वारा लिया जाता है, उसका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम जो होगा आपका पहला एग्जाम सीबीटी एग्जाम, ठीक ना, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम वो होगा 11 नवंबर 2021 से 15 नवंबर 2021 तक होगा, ठीक ना, मतलब चार दिन एग्जाम चलेगा आपका, पाँच दिन, ठीक ना, 11 से 15 नवंबर 2021 तक। आगे बात करें तो आपका कांस्टेबल जीडी यही है आपका पच्चीस हज़ार पद, ठीक ना, इसमें इंक्रीज भी होने की सूचना आ चुकी है, ठीक ना, जो सीआरपीएफ की मतलब सीआरपीएफ की वैकेंसी इसमें नहीं थी, ठीक ना, वो वैकेंसी भी इसमें डाली जाएगी, ऐसी सूचना दी गई थी, है, ठीक ना। तो ये इंक्रीज हो सकती है वैकेंसी, मतलब बढ़ाई जा सकती है, ठीक। साथ में एनआईए की भी इसमें पोस्ट नहीं है आपकी। तो कांस्टेबल जीडी का जो सेंट्रल आर्मड पुलिस फोर्स है, जिसमें आपके एनआईए, एसएसएफ, असम राइफल, ठीक ना, और बहुत सारे पद थे आपके, ठीक ना, आईटीबीपी, ठीक ना, बीएसएफ, इन सभी पदों का जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, सीबीटी एग्जाम, वो आपका होगा 16 नवंबर 2021 से 15 दिसंबर 2021 तक के बीच, मतलब एक महीना लगभग आपका एग्जाम चलेगा। क्या होगा, परीक्षा एक महीना आपका चलेगा 16 नवंबर 2021 से 15 दिसंबर 2021 तक, ठीक। अब रही बात ये, तो यहाँ से आपकी एक बात फंस जाती है कि ग्रुप डी की एग्जाम अब कब होगी, ठीक ना, क्योंकि यहाँ नवंबर में तो शेड्यूल जारी कर दिया आपका एसएससी ने, तो नवंबर में अब नवंबर में एग्जाम हो नहीं सकती ग्रुप डी की, ठीक ना। तो ग्रुप डी की एग्जाम और अब बचा अभी चल रहा है सितंबर, आपके पास करेक्ट इसके लिए कितना टाइम है, एक बात भी आप ध्यान दीजिएगा, इसके लिए आपके पास टाइम कितना है, तो दो महीना टाइम है, मतलब साठ दिन लगभग आपका टाइम है। इसके लिए कितना टाइम है, दो महीना पूरा पूरा टाइम है, साठ दिन आपका पूरा पूरा टाइम है इसकी तैयारी के लिए, ठीक ना। तो इसका सिलेबस देख के अच्छे से तैयारी में लग जाइए। यदि आप प्रैक्टिस सेट भी करना चाहते हैं मैथ और रीजनिंग का, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको प्रैक्टिस सेट कराऊंगा, ठीक। यदि आप कमेंट करेंगे तभी कराऊंगा, वरना मैं नहीं कराऊंगा, ठीक ना। तो मतलब आप प्रैक्टिस अपना जारी रख दीजिए, साठ दिनों का समय बचा हुआ है, उसके बाद एग्जाम आपका जल्द से जल्द ले लिया जाएगा एसएससी के द्वारा। आगे बात करें तो यहाँ बताया हुआ है नीचे, ध्यान से पहले पढ़ लेते हैं कि the above scheduled is subject to the prevailing condition and government guidelines issued from time to time regarding headline the of the COVID-19 pandemic. The candidate are advised to visit the website of commission at regular intervals for further updates। ठीक, इसका मतलब क्या है यहाँ, इसका मतलब आपका यहाँ ये बताया गया है कि गवर्नमेंट के द्वारा जो भी नियम लागू किया जाएगा कोविड नाइन्टीन से संबंधित, तो सारे नियमों को ध्यान में रखते हुए, ठीक ना, कैंडिडेट को कोई भी सूचना दी दी जाएगी तो वेबसाइट पर उस सूचना को अपलोड कर दी जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पर। मतलब यहाँ यदि कोविड पेंडेमिक आपका बढ़ जाता है तो हो सकता है परीक्षा तिथि टल जाए, ठीक ना, क्योंकि थर्ड वेव कई लोग बोलते हैं आने वाला है, ठीक ना, तो हो सकता है थर्ड वेव आ जाए तो परीक्षा तिथि आपकी मतलब निरस्त की जा सकती है, मतलब आगे बढ़ाई जा सकती है। तो इस प्रकार से यहाँ बोला गया है, लेकिन ये चांसेस आपके बहुत ही कम हैं, ठीक ना, एकदम क्रिटिकल चांस में ही ऐसा होगा, वरना एग्जाम आपका टाइम टू टाइम होगा, तो इसके लिए आपके पास टाइम नहीं बचा हुआ है। साथ ग्रुप डी की बात करें तो ग्रुप डी का जो आपका एग्जाम होना है रेलवे के द्वारा, ये एग्जाम अब आपकी तय हो गई कि आपकी दिसंबर से पहले एग्जाम नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि ये सितंबर चल रहा है, यहाँ आपका एक महीना बच गया, अब आपका केवल अक्टूबर बचा हुआ है, ठीक ना। अक्टूबर महीना मतलब एक महीने में ग्रुप डी का एग्जाम कंडक्ट करा पाना मुश्किल है, ठीक है। मुश्किल क्या, नामुमकिन है, ठीक, क्योंकि एक लाख से अधिक पोस्ट थे, उसके लिए कितने करोड़ फॉर्म भरे हुए हैं, तो उसका एग्जाम एक महीना में करा पाना मुश्किल है। तो आपका जो अक्टूबर माह में हो सकता है, ठीक है, अक्टूबर माह में जो रेलवे का एग्जाम हो सकता है तो हो सकता है आपका N T P C C B two, क्या एन टी पी सी का सी बी टू जो है आपका, ठीक ना, मतलब ये सेकेंड एग्जाम जो है वो कंडक्ट कराया जा सकता है एनटीपीसी का। बाकी रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम करा पाना मुश्किल है, खैर कंफर्म नहीं कर सकते लेकिन मुश्किल है वो, ठीक। तो इस प्रकार से आप अपने तैयारी में लग जाइए। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, यही जानकारी आपको इस वीडियो में देना था। वीडियो यदि आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।